भारत ने स्वदेशी लड़ाकू ड्रोन बनाने की दिशा में अहम कदम बढ़ाया है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने भारत के स्वदेशी स्टेल्थ ड्रोन का सफल परीक्षण किया है। इस ड्रोन का नाम Ghatak रखा गया है। यह एक हाईस्पीड मानव रहित विमान UAV है। इसकी पहली सफल उड़ान जुलाई 2022 में हुई थी। ये ड्रोन रडार को चकमा देकर दुश्मनों पर हमला करता है। ये खुद से उड़ने वाला ड्रोन है और इसकी गति काफ़ी तेज़ है। ये technology अमेरिका ने देने से मना कर दिया था। इस ड्रोन ने ग्राउंड राडार, बुनियादी ढांचे और पायलट की ज़रूरत के बिना ऑटोनॉमस लैंडिंग की क्षमता का प्रदर्शन किया है। इस ड्रोन के सफल परीक्षण के बाद भारत ऐसी तकनीक रखने वाले देशों के क्लब में शामिल हो गया है। DRDO द्वारा विकसित स्टील्थ ड्रोन ने दूसरी उड़ान को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। कर्नाटक के चित्रदुर्ग के एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज में स्वदेशी stealth drone autonomous flying technology demonstrator AFWTD की टेस्ट फ्लाइट सफल रही है। इसी के साथ भारत ड्रोन बनाने के क्षेत्र में अमेरिका, चीन जैसे देशों की कतार में खड़ा हो गया है। इस ड्रोन को अमेरिका के बी टू बॉम्बर जेट की तर्ज पर डिजाइन किया गया है। भारत टेललेस कॉन्फ़िगरेशन में इस उड़ान के साथ उन देशों के क्लब में शामिल हो गया है जिन्होंने फ्लाइंग विंग कॉन्फ़िगरेशन के कंट्रोल में महारत हासिल कर ली है। इस ड्रोन की सबसे बड़ी खासियत फिक्स्ड विंग है। ड्रोन में एक छोटा टर्बोफैन इंजन लगा है। गौरतलब है कि इस इंजन का इस्तेमाल एच जे टी छत्तीस जेट में भी किया गया है। ये इंजन इस एयरक्राफ्ट प्रोटोटाइप को स्वदेशी रूप से एक जटिल एरोहेड विंग प्लेटफॉर्म के साथ स्वदेशी रूप से विकसित हल्के वजन वाले कार्बन प्रीप्रेग मिश्रित सामग्री के साथ डिजाइन किया गया है। मानव रहित ड्रोन ने ग्राउंड राडार, बुनियादी ढांचे, पायलट की आवश्यकता के बिना ऑटोनॉमस लैंडिंग की एक बेहतरीन क्षमता का प्रदर्शन किया है। गौरतलब है कि इस विमान की पहली सफल उड़ान जुलाई 2022 में की गई थी। इसके बाद दो आंतरिक रूप से निर्मित प्रोटोटाइप का इस्तेमाल करके छह फ्लाइट टेस्ट किए गए हैं। ड्रोन में जीपीएस नेविगेशन की सटीकता और समग्रता में सुधार के लिए GPS aided GEO augmented navigation receiver का इस्तेमाल किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस प्रणाली के सफल उड़ान परीक्षण के लिए डीआरडीओ, सशस्त्र बलों और रक्षा उद्योग जगत को बधाई दी है। रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग के सचिव तथा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत ने भी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन और इस सफल उड़ान परीक्षण से जुड़ी टीमों को बधाई दी है।